सबसे पहले मैं बता देता हूं, यह प्रश्न semester 1 history major minor और Understanding India तीनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। semester 1 में दो प्रश्नों में से एक प्रश्न प्रत्येक बार देखने को मिलता है। पहला प्रश्न वर्धमान महावीर के जीवन एवं शिक्षाओं के बारे में पूछा जाता है और दूसरा प्रश्न महात्मा बुद्ध के जीवन या शिक्षाओं के बारे में आता है। तो वर्धमान महावीर के जीवन एवं शिक्षाओं के बारे में मैंने पहले वीडियो अपलोड कर दिया है, जाकर उसको देख लीजिए। इस वीडियो में हम लोग महात्मा बुद्ध के जीवन एवं शिक्षाओं के बारे में जानेंगे। तो प्रश्न को हम लोग देखते हैं। आज का हमारा प्रश्न है, महात्मा बुद्ध के जीवन एवं शिक्षाओं का वर्णन करें। तो सबसे पहले हम लोग महात्मा बुद्ध की जीवनी के बारे में लिखेंगे, ठीक है। यानी पहला हेडिंग हम लोग महात्मा बुद्ध की जीवनी देंगे। इसमें हम लोग लिखेंगे, महात्मा बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में लुम्बिनी कपिलवस्तु में हुआ था। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इसके अलावे इन्हें तथागत, शाक्यमुनि, गौतम बुद्ध और एशिया का ज्योतिपुंज आदि नामों से भी जाना जाता है। तो जो महात्मा बुद्ध हैं, ठीक है, महात्मा बुद्ध ही बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। यानी बौद्ध धर्म के बारे में हम लोग सुना ही होगा। तो जो बौद्ध धर्म था, ठीक है, बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध ही थे। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में लुम्बिनी कपिलवस्तु में हुआ था, ठीक है। लुम्बिनी जो है वह नेपाल में स्थित है, तो वहीं पर इनका जन्म हुआ था। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इसके अलावा इन्हें तथागत, शाक्य मुनि और गौतम बुद्ध, इसके अलावा एशिया का ज्योतिपुंज या एशिया का द्वीप आदि नामों से भी जाना जाता है, ठीक है। तो यह था महात्मा बुद्ध के बारे में थोड़ा सा जानकारी। अभी हम लोग इसके जीवन के बारे में और जानेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट को हम लोग देखते हैं। आगे है, महात्मा बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था, जो शाक्य वंश से संबंधित थे। बुद्ध के पिता कपिलवस्तु के एक शासक या राजा थे। बुद्ध की माता का नाम महामाया था, जो बुद्ध के जन्म के सातवें दिन के बाद ही उनकी माता की मृत्यु हो जाती है। माता की मृत्यु के बाद आगे जाकर इनका पालन पोषण प्रजापति गौतमी करती है, जो उनकी मौसी थी। यानी इनकी मौसी का नाम गौतमी था, जिसके कारण से कहीं कहीं बुद्ध को गौतम बुद्ध के नाम से भी जाना जाता है। इनका विवाह सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा नामक स्त्री से होता है, जिनसे इन्हें एक पुत्र प्राप्त होता है, जिसका नाम राहुल था। तो यह था गौतम बुद्ध के जीवन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट, जिसे याद करके आप एग्जाम में पूरे अच्छी तरह से लिख सकते हैं। तो इसे आप देख लीजिए, दो चार बार पढ़ लीजिए, आप पूरे अच्छी तरह से समझ जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे गृह त्याग। एक दिन गौतम बुद्ध कपिलवस्तु का भ्रमण कर रहे थे। यहाँ उन्होंने चार दृश्य को देखा। पहला बीमार व्यक्ति, दूसरा बूढ़ा व्यक्ति, तीसरा शव और चौथा सन्यासी। इन चारों घटनाओं से प्रभावित होकर महात्मा बुद्ध ने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग कर दिया। इस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। तो जो महात्मा बुद्ध थे, इनके बारे में बचपन में ही दो बड़े भविष्यवाणी की जा चुकी थी। पहला भविष्यवाणी था कि ये आगे जाकर एक महान शासक बनेंगे या फिर एक बहुत बड़े सन्यासी बनेंगे। तो जो इनके पिता थे, ठीक है, इनके पिता चाहते थे कि एक महान शासक बने, ना कि सन्यासी। इस कारण से इन्हें घर से जल्दी से निकलने भी नहीं दिया जाता था और मात्र 16 वर्ष की अवस्था में ही भविष्यवाणी को देखते हुए इनका विवाह करा दिया गया था, ताकि जो बुद्ध हैं वे पारिवारिक जीवन में बंधा रहे। लेकिन बुद्ध एक दिन अपने राज्य कपिलवस्तु का भ्रमण कर रहे थे। भ्रमण के दौरान उन्होंने चार स्थिति को देखा। पहला बीमार व्यक्ति, दूसरा बूढ़ा व्यक्ति, तीसरा शव और चौथा सन्यासी। इन चारों दृश्यों को देखने के बाद जो बुद्ध थे वे काफ़ी चिंतित रहने लगे और अंततः मात्र उनतीस वर्ष की अवस्था में ही इन्होंने अपना गृह त्याग कर दिया। गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा हमारा एक यहाँ नोट है, इसको भी हम लोग ध्यान में रख लेते हैं। गृह त्याग का प्रतीक घोड़े को माना जाता है, यानी कि महात्मा बुद्ध अपने घर से घोड़े पर सवार होकर निकले थे, इस कारण से गृह त्याग का जो प्रतीक है वह घोड़े को माना जाता है। तो यह महात्मा बुद्ध के गृह त्याग के बारे में था। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे गुरु। तो महात्मा बुद्ध के दो गुरु थे। पहला प्रथम गुरु अलार कलाम था, जिससे उन्होंने सांख्य दर्शन यानी संख्याओं या शून्य की शिक्षा ली, और दूसरा गुरु रुद्रक रामपुत था, जिससे उन्होंने योग की शिक्षा ली। तो इस प्रकार से महात्मा बुद्ध के जीवन में दो गुरु हुए। प्रथम गुरु अलार कलाम था और द्वितीय गुरु का नाम रुद्रक रामपुत था। तो यह था महात्मा बुद्ध के गुरु के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट को हम लोग देखते हैं। अगला पॉइंट हम लोग देंगे ज्ञान प्राप्ति। छह वर्षों की कठिन तपस्या के बाद 35 वर्ष की आयु में बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ, जिसके बाद इन्हें बुद्ध और तथागत आदि नामों से जाना जाने लगा। तो जो महात्मा बुद्ध थे, इन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में अपने घर को छोड़ दिया था। घर को छोड़ने के बाद इन्होंने छः वर्षों की कठिन तपस्या की। आगे जाकर पैंतीस वर्ष की आयु में इन्हें बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ। ज्ञान प्राप्ति के बाद इन्हें बुद्ध और तथागत आदि नामों से जाना जाने लगा। यानी कि ज्ञान प्राप्ति के पहले इन्हें गौतम और सिद्धार्थ के नाम से जाना जाता था, लेकिन जब इन्हें ज्ञान प्राप्ति हुआ तो इन्हें बुद्ध और तथागत आदि नामों से भी जाना जाने लगा। इसके अलावा जो महात्मा बुद्ध था, इन्होंने बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्ति किया था, जिसके कारण से ज्ञान का प्रतीक पीपल को माना जाता है। तो यह था महात्मा बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे प्रथम उपदेश। ज्ञान प्राप्ति के बाद महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषि पतन में दिया। प्रथम उपदेश की घटना धर्मचक्र परिवर्तन कहलाती है। तो महात्मा बुद्ध ने बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्ति किया था। ज्ञान प्राप्ति के बाद इन्होंने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ, जिसे ऋषि पतन भी कहा जाता है, यहीं पर उन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया। प्रथम उपदेश देने की जो घटना है इसे धर्मचक्र परिवर्तन के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा हमारा एक यहाँ नोट है, गौतम बुद्ध का प्रिय शिष्य आनंद था। आनंद के कहने पर ही संघ में स्त्रियों को शामिल किया गया था। यानी कि प्रारंभिक समय में जो स्त्री होते थे वे बौद्ध मठों या बौद्ध संघों में शामिल नहीं हो सकते थे, लेकिन जो आनंद था वह gautam_buddha का प्रिय शिष्य था। इनके कहने पर ही जो स्त्री थे वे अब बौद्ध मठों में भी शामिल हो सकते थे। तो यह महात्मा बुद्ध के प्रथम उपदेश के बारे में था। तो इससे भी प्रश्न बन सकता है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट को हम लोग देखते हैं। अगला पॉइंट हमारा है मृत्यु। 80 वर्ष की अवस्था में कुशीनगर उत्तर प्रदेश में बुद्ध की मृत्यु हो गई। इस घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। तो बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु लुम्बिनी में हुआ था। बुद्ध लगभग 80 वर्ष तक जीवित रहे। 80 वर्ष की अवस्था में कुशीनगर जो उत्तर प्रदेश में स्थित है, यहीं पर इनकी मृत्यु हो जाती है। बुद्ध की मृत्यु की घटना को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। इसके अलावे बुद्ध की मृत्यु का जो प्रतीक है वह स्तूप को माना जाता है, क्योंकि बौद्ध धर्म में जो भी बौद्ध दार्शनिक होते हैं या बुद्ध बौद्ध गुरु होते हैं, उनके अवशेषों को स्तूप में सुरक्षित रखा जाता है या दफना दिया जाता है। तो यह था बुद्ध की मृत्यु के बारे में, ठीक है। तो इसको समझ गए होंगे। नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे महात्मा बुद्ध के उपदेश या शिक्षाएं। बुद्ध ने अपना उपदेश पाली भाषा में दिया है। पाली लोगों की आम भाषा थी। उन्होंने चार आर्य सत्य या सिद्धांतों को दिया है। तो महात्मा बुद्ध ने अपने जीवन में जो कुछ भी शिक्षाएं या उपदेशों को दिया सभी पाली भाषा में लिखा गया था। जो पाली भाषा था उस समय लोगों की आम भाषा थी, ठीक है। उन्होंने चार आर्य सत्य या सिद्धांतों को दिया। तो देखते हैं हम लोग प्रत्येक सिद्धांतों को। पहला सिद्धांत हमारा है दुख। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में दुख है। महात्मा बुद्ध ने जन्म, मृत्यु, रोग तथा इच्छित वस्तुओं का नाम मिलना आदि को दुख माना है। तो दुनिया का कोई भी व्यक्ति, ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कुछ ना कुछ दुख है। बुद्ध के अनुसार जन्म, मृत्यु, रोग और किसी व्यक्ति को इच्छित वस्तुओं का नाम मिलना ही दुख कहलाता है। तो यह उनका पहला सिद्धांत था, प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कुछ ना कुछ दुख है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग। दूसरा सिद्धांत हमारा है दुख समुदाय। दुख समुदाय है अर्थात दुख उत्पन्न होने के कई कारण है। तो प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में दुख होता है, ठीक है, और दुख होने के कई कारण होते हैं। तो ये इनका दूसरा सिद्धांत था। नेक्स्ट पॉइंट को हम लोग देखते हैं। तीसरा पॉइंट हमारा है दुख निरोध। बुद्ध के अनुसार इच्छाओं पर नियंत्रण कर सांसारिक दुखों को दूर किया जा सकता है। तो प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में लालच जैसी भावनाएं बनी रहती है, यानी उसे और चाहिए और अधिक चाहिए, इस प्रकार की भावनाएं बनी रहती है। तो जो व्यक्ति अपनी लालच या इच्छाओं पर नियंत्रण कर लेता है, उसे कंट्रोल कर लेता है, ठीक है, वह व्यक्ति सांसारिक दुखों को दूर कर सकता है। तो यह उनका तीसरा सिद्धांत था, दुख निरोध। चौथा सिद्धांत हमारा है दुख निरोध मार्ग। दुखों को दूर करने के लिए इसका मार्ग भी उन्होंने बताया। इसे अष्टांगिक मार्ग या मध्य मार्ग भी कहा जाता है। यानी कि दुखों को दूर करने के लिए आठ मार्गों को बताया, ठीक है, आठ मार्गों को बताया, इस कारण से इसे अष्टांगिक मार्ग भी कहा जाता है। इसके अलावा इन्हें मध्य मार्ग के नाम से भी जाना जाता है। तो अब हम लोग जानेंगे कि बुद्ध ने कौन कौन से अष्टांगिक मार्ग दिए हैं, यानी आठ मार्गों को दिए हैं, उसी को अभी हम लोग जानेंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देंगे अष्टांगिक मार्ग। बुद्ध ने बताया कि कोई भी व्यक्ति अष्टांगिक मार्ग या आठ मार्गों को अपनाकर अपने दुखों को दूर कर सकता है। तो बुद्ध के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कुछ ना कुछ दुख होता है, चाहे वह कोई भी व्यक्ति हो, यदि वह बुद्ध द्वारा बताए गए अष्टांगिक मार्गों या आठ मार्गों को अनुसरण करता है तो वह अपने जीवन के दुखों को बड़ी आसानी से दूर कर सकता है। पहला हमारा है सम्यक दृष्टि, यानी कि सही दृष्टि। प्रत्येक व्यक्ति के जो देखने का नजरिया है, ठीक है, वह सही होना चाहिए। दूसरा हमारा है सम्यक संकल्प, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन में अपने इच्छाओं को नियंत्रण करने और किसी भी जीव जंतु की हत्या न करने का ऐसा संकल्प लेना चाहिए, ठीक है। तीसरा हमारा है सम्यक वाक, यानी कि सही वाणी, प्रत्येक व्यक्ति को सत्य बोलना चाहिए। चौथा हमारा है सम्यक कर्म, सही कर्म होना चाहिए, जिसमें दानी, दया, अहिंसा ऐसी भावना हमेशा रहनी चाहिए। पांचवा पॉइंट हमारा है सम्यक आजीव, जीवन यापन के सही साधन होने चाहिए, यानी कि व्यक्ति को कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो गलत हो, यानी कि गलत काम करके अपने जीवन यापन को नहीं चलाना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा पांचवा पॉइंट था। छठा पॉइंट हमारा है सम्यक व्यायाम, विवेकपूर्ण प्रयत्न करना चाहिए, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन में, ठीक है, कुछ ना कुछ लगातार प्रयत्न करते रहना चाहिए। सातवां पॉइंट हमारा है सम्यक स्मृति, सही धारणा का पालन, यानी कि व्यक्ति को अपने जीवन में जो सत्य है उसका पालन हमेशा करना चाहिए, ठीक है। आठवां और आखिरी पॉइंट हमारा है सम्यक समाधि, निर्वाण की प्राप्ति, यानी कि व्यक्ति को अंत में, ठीक है, मोक्ष प्राप्ति या निर्वाण की प्राप्ति की ओर जाना चाहिए। तो यह था बुद्ध का अष्टांगिक मार्ग। इन आठों मार्गों को अपनाकर कोई भी व्यक्ति अपने जीवन के सारे दुखों को दूर कर सकता है। आशा करते हैं आप बुद्ध के जीवन एवं शिक्षाओं को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी सभी भी इंपॉर्टेंट प्रश्न चैनल में मिल जाएगा, जाकर उसको देख लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।